हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को गर्मियों के सीज़न के लिए फ़्रॉक बनाना बताऊंगी, baby frock. तो इस फ़्रॉक के लिए मैंने ये लंबाई चौड़ाई कपड़े की कट कर ली है। कपड़ा हमारा टू फोल्ड में है। सबसे पहले इसकी लंबाई हमें देख लेनी है। लंबाई है ग्यारह इंच और कपड़े की चौड़ाई है साढ़े बारह इंच। तो ये मैंने इसकी लंबाई चौड़ाई ली है और कपड़े को हमें यहाँ से एक बार और फोल्ड कर लेना है। तो ये कपड़ा हमारा फोर फोल्ड में हो जाएगा। अब इस कपड़े को मैंने इस तरह से सेट करके रख लिया है। सबसे पहले हमें गले और कंधे के लिए निशान लगाना होगा। तो यहाँ से हम पहले गले के लिए दो इंच से थोड़ा सा कम निशान लगाएंगे और कंधे का मैंने दो इंच पर निशान लगाया है, यानी कि टोटल मैंने चार इंच लिया है, लेकिन गले की चौड़ाई थोड़ा सा मैंने कम कर दी है दो इंच से। अब यहाँ से चार इंच नीचे मैंने आर्मोल के लिए निशान लगाया है और इसको हमने गोलाई दे दी है। तो ये हो गया हमारा आर्मोल का निशान। अब यहाँ से गले की डीप गोलाई का निशान लगाना होगा। तो मैंने इसके लिए ढाई इंच लिया है। ढाई इंच पर इस तरह से मैंने गले का निशान लगा दिया है। तो ये हमारा फ्रंट गले की, की लंबाई होगी। पीछे वाला गला जो होगा वो हमें एक से डेढ़ इंच की गहराई रखनी होगी और आगे के गले को मैंने ढाई इंच गहराई दी है। अब यहाँ से हमें हाफ इंच अंदर यहाँ पर निशान लगाना है और इस निशान को इस तरह से हमें तिरछा इस तरह से ले आकर के निशान को कंप्लीट कर देना है। अब इस निशान के बाद यहाँ नीचे की साइड से हमें एक इंच ऊपर निशान लगाना होगा और इसे हल्की सी गोलाई देना है, इस तरह से निशान को लगा देना है। तो ये हो गया हमारा निशान। यहाँ से हम इसकी कटिंग शुरू करेंगे। तो नीचे से मैंने इसकी कटिंग करना शुरू कर दिया है। अब यहाँ से आर्मोल की कटिंग कर लेंगे। जो मैंने निशान लगाया है सेम निशान पर हमें कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से मैंने साइड की भी कटिंग कर ली है। अब हमें गले की कटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम एक इंच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने रखा है पीछे के गले की गहराई, डेढ़ इंच से भी कम है, यानी कि एक और डेढ़ के बीच में मैंने इसकी गहराई रखी है। अब हमें इस दोनों पार्ट को अलग-अलग कर और फिर हम आगे वाले गले की डीप कटिंग कर लेंगे जो मैंने निशान लगाया था। तो इस तरह से मैंने आगे वाले पार्ट को ले लिया है, सिंगल पार्ट को, और यहाँ से हमें गले की कटिंग कर लेनी है। तो ये हो गया हमारे आगे का गला। तो दोनों पार्ट की मैंने कटिंग कर ली है, आगे और पीछे दोनों पार्ट की। इस तरह से हमारे टॉप पार्ट की कटिंग हो चुकी है। ये कटिंग करने के बाद अब नीचे की साइड हमें फ्रिल बनानी है तो उसके लिए हमें कपड़ा कट करना होगा। तो ये मैंने कपड़ा कट करके रखा हुआ है, इसकी लेंथ अभी नाप करके आपको दिखा दूँगी। तो इस तरह से आप देख सकती हैं इसकी लंबाई चौड़ाई। यहाँ से हमें चुनट इस तरह से देना होगा और इसमें हमें ज्वाइंट करके डिज़ाइनिंग कंप्लीट करनी होगी। तो सबसे पहले इसकी लंबाई हम नाप के आपको दिखा देंगे कि लंबाई इसकी है 21 इंच। कपड़ा हमारा डबल है और यहाँ से इसकी लंबाई मैंने रखी है पाँच इंच। तो इस तरह से मैंने इस कपड़े को डबल फोल्ड में लिया है, जो कि हमें आगे और पीछे दोनों साइड इसको लगाना होगा। आप देख सकती हैं कपड़ा हमारा डबल फोल्ड में है। तो इसको हम फोल्ड करके साइड में रखेंगे और सबसे पहले अब यहाँ से हमें सिलाई स्टार्ट करना है। तो पहले इन दोनों पार्ट को हम अलग अलग करेंगे और इस तरह से हम दोनों की उल्टी साइड ऊपर करेंगे और सीधी साइड अंदर करके इस तरह से रख लेंगे और कंधे की हम सिलाई लगा लेंगे। कंधे की सिलाई लगाने के बाद इसे हम यहाँ से खोल लेंगे और अब हम पाइपिंग लगाएंगे। तो पाइपिंग के लिए मैंने ये लंबी सी पाइपिंग तैयार कर ली है। तो ये दोनों आर्मोल में, दोनों बाजू में हम पाइपिंग लगा करके तैयार कर लेंगे। गले में भी पाइपिंग लगा लेनी है और नीचे की साइड यहाँ पर और यहाँ पर दोनों साइड हमें पाइपिंग लगा लेनी। तो अब आप देख सकती हैं कि मैंने पाइपिंग को लगा ली है। इस तरह से गले में दोनों बाजू में मैंने पाइपिंग को कंप्लीट कर लिया है। नीचे की साइड की पाइपिंग को मैंने इस तरह से कपड़े को डबल फोल्ड करके यहाँ से बस ज्वाइंट करके छोड़ दिया है दोनों साइड, क्योंकि हमें फ्रिल को अभी ज्वाइंट करना है, इसलिए मैंने इस पाइपिंग को इस तरह से फोल्ड किया है, सिलाई की है। अब ये देखिए मैंने फ्रिल वाला कपड़ा लिया है। इस कपड़े को हमें इस तरह से खोल लेना है और एक साइड से हमें डबल फोल्ड करके कपड़े को पूरी लंबाई में सिलाई लगा लेना है, दूसरी साइड से हमें चुनट बना लेना है। तो पूरे कपड़े को इस तरह से बना के तैयार कर तो आप देख सकती हैं कि मैंने फ्रिल को बना करके तैयार कर लिया है। और फ्रिल बनाने के लिए कपड़ा हमारा थोड़ा सा छोटा पड़ गया था, तो इसको मैंने एक साइड से चौदह इंच के लगभग अलग से कपड़ा जॉइंट किया है। तो आप भी इसको अलग से जॉइंट कर सकती हैं, क्योंकि घेर हमारा कम हो रहा था। तो ये कपड़ा तो मैं सिक्स मंथ के बेबी के लिए बना रही हूँ, तो इसमें हमें कपड़ा जॉइंट करना ही पड़ेगा, क्योंकि पने की चौड़ाई में अगर आप बनाएंगे तो कपड़ा आपका कम पड़ेगा। तो इस तरह से देखिए मैंने फ्रिल को बना करके तैयार कर लिया है। अब ये नीचे की साइड हमें फ्रिल को यहाँ से नाप लेना है कि दोनों साइड हमारी फ्रिल आएगी या नहीं। तो ये देखिए साइज़ बिल्कुल परफेक्ट है। अब हमें कपड़े को इस तरह से अच्छे से डबल फोल्ड करके यहाँ से हमें हाफ हाफ कट कर लेना है। तो यहाँ से देखिए मैंने दोनों पार्ट को अलग अलग कट कर लिया है।
अब मैंने इस वाले पार्ट को यहाँ से इस तरह से अच्छे से सेट कर लिया है और फ्रिल को मैंने यहाँ पे यहाँ से रख करके सिलाई लगा लेना है। दोनों साइड के फ्रिल को हम यहाँ पे रख करके दोनों को सिलाई लगा लेंगे, फिर पलट करके यहाँ से इस तरह से पाइपिंग को सेट करके इस पर भी सिलाई लगा लेंगे। दोनों साइड हमें सेम तरीके से सिलाई लगा करके कंप्लीट कर लेना है। तो अब आप देख सकती हैं कि मैंने फ्रिल की सिलाई करके इसको तैयार कर लिया है। दोनों साइड से मैंने फ्रिल को ज्वाइंट करके सिलाई लगा ली है। अब इन दोनों को इस तरह से उल्टी साइड से पलट देना है और यहाँ पर इसे सेट करके दोनों साइड हमें यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक हमें फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है। तो पहले ये सिलाई हमें लगा लेनी है, उसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा हमारा फ्रॉक। तो ये हमारा प्यारा सा फ्रॉक बनके तैयार है, बिल्कुल परफेक्ट ये फ्रॉक हमारा बनके तैयार हुआ है। ये फ्रॉक आप सिक्स मंथ तक के बच्चों के लिए आराम से पहना सकती हैं। तो ये सिक्स मंथ तक के बेबी के लिए आप आराम से बना करके पहना सकती हैं। इस फ्रॉक की सिलाई और कटिंग दोनों ही बहुत आसान है। तो उम्मीद है कि आज की हमारी baby frock की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे LIKE करें, SHARE करें, हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे किसी अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।